दोस्तों, आज मैं आपसे दो ऐसी गाड़ियों के बारे में बात करने जा रहा हूँ जो अपने अपने सेगमेंट में बहुत ज़्यादा एस्टेब्लिश्ड है। कहीं ना कहीं इन दोनों का comparison हो जाता है। अगर आज की डेट में कोई इंसान 11 लाख रुपए का बजट लेकर निकलता है और उसको एक टर्बो गाड़ी चाहिए जिसके अंदर अच्छा पिकअप, अच्छा टॉर्क आपको देखने को मिले, जो थोड़ी सी मैन्यूवर करने में, ओवरटेक वगैरह करने में मजा आए जिस गाड़ी में, तो यहाँ पर आपकी जो दो गाड़ियां मैंने ली हैं वो आपकी आ जाती हैं मारुति की fronx और महिंद्रा की XUV 300। हम सभी को पता है कि मारुति की fronx आपकी दो इंजन ऑप्शंस के साथ आपको देखने को मिलती है, जिसमें आपका पहला आ जाता है 1.2 नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन, लेकिन मैंने उसको नहीं पिक किया है क्योंकि उसका comparison XUV 300 से नहीं बनता है, क्योंकि यहाँ पर XUV 300 आपको काफी पावरफुल गाड़ी देखने को मिलती है। तो मैंने स्पेसिफिकली इसका डेल्टा प्लस वाला मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में टर्बो वेरिएंट लिया है और सेम मैंने XUV 300 का W6 वाला वेरिएंट मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में लिया है। तो यहाँ पर अगर इन दोनों गाड़ियों की कॉस्ट को आप देखोगे तो नौ लाख तिहत्तर हजार आपका fronx का एक्स शोरूम प्राइस है और दस लाख रुपए आपका एवरेज एक्स शोरूम प्राइस है XUV 300 का। तो यहाँ पर इन दोनों गाड़ियों का comparison बिल्कुल लाजमी हो जाता है कि अगर आप ग्यारह साढ़े ग्यारह लाख का बजट लेकर निकल रहे हो तो आपको दोनों गाड़ियों में से कौन सी जो है वो ज्यादा बेहतर होने वाली है। तो यहाँ पर मैं आपको कुछ सबसे पहले इन दोनों गाड़ियों के कुछ बेसिक फैक्ट्स बताऊंगा कि यहाँ पर आपको इन गाड़ियों में क्या कुछ देखने को मिलता है, और उसके बाद में मैं आपको इन दोनों गाड़ियों के स्पेसिफिक पॉइंट्स बताऊंगा कि अगर आपको वो बातें सूट करती हैं तो आपको fronx लेनी चाहिए एंड वाइसा वर्सा अगर आपको कुछ ऐसी बातें सूट करती हैं तो आपको XUV 300 लेनी चाहिए। कोई भी गाड़ी परफेक्ट नहीं होती, ये डिपेंड करता है हमारी चॉइसेस पर, हमारी प्रेफरेंसेस पर। तो सबसे पहले वीडियो शुरुआत कर लेते हैं कुछ बेसिक बातों के बारे में, और फाइनली वीडियो के एंड में मैं अपना वर्डिक्ट भी दूंगा कि आपको कौन सी पर्टिकुलर गाड़ी के साथ में जाना चाहिए एज पर योर स्पेसिफिकेशंस। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ इन दोनों गाड़ियों में मिलने वाले इंजन के बारे में। तो यहाँ पर आपको fronx में 1 लीटर टर्बो बूस्टर जेट इंजन देखने को मिलता है जो कि 1000 सीसी क्यूबिक कैपेसिटी के साथ में आता है, जो 99 बीएचपी की पावर और 147.6 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क जनरेट करता है। वहीं अगर हम XUV 300 की बात करें तो यहाँ पर आपको 1200 सीसी का 3 सिलेंडर इंजन देखने को मिलता है जो 1.2 टर्बो पेट्रोल सीरीज का इंजन है, जो 109 बीएचपी की पावर और 200 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क जनरेट करता है। बीएचपी में पावर में यहाँ पर इतना डिफरेंस नहीं है, लेकिन यहाँ पर टॉर्क में अच्छा खासा तिरपन न्यूटन मीटर्स का डिफरेंस आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम इन दोनों गाड़ियों के डायमेंशंस को कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं स्क्रीन पर कि दोनों गाड़ियों की लेंथ एग्जैक्टली सेम है, लेकिन यहाँ पर XUV 300 की विड्थ जो है वो fronx से काफी बेटर है। 1821 mm की आपको विड्थ देखने को मिल जाती है। हाइट fronx की कम है क्योंकि ये कूपे स्टाइल एसयूवी आपको देखने को मिलती है, जहां पर कि इसमें क्रॉसओवर कॉन्सेप्ट दिया गया है। व्हील बेस के मामले में अगेन XUV 380 mm ज्यादा है, लेकिन ग्राउंड क्लियरेंस के मामले में fronx यहाँ पर बेहतर हो जाती है क्योंकि यहाँ पर 190 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको देखने को मिलती है, जबकि आपके XUV 300 में 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस आपको आती है। अगर हम दोनों गाड़ियों के बूट स्पेस को कंपेयर करें तो यहाँ पर fronx में आपको 308 लीटर्स का बूट स्पेस देखने को मिलता है, जबकि XUV 300 में आपका सिर्फ दो सौ सत्तावन लीटर्स का बूट स्पेस आता है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी 37 लीटर्स आपकी fronx की है और 42 लीटर्स आपकी XUV 300 की है। अगर दोनों गाड़ियों के हम टायर प्रोफाइल को कंपेयर करें तो यहाँ पर fronx में आपको one ninety five sixty आर सिक्सटीन के टायर्स देखने को मिल जाते हैं, जबकि XUV 300 में आपको दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह के टायर देखने को मिलते हैं। XUV 300 और fronx दोनों के टायर 16 इंच के आते हैं, लेकिन XUV 300 के टायर्स जो है वो ज़्यादा चौड़े हैं, क्योंकि वो गाड़ी का वेट भी ज़्यादा है और वो थोड़ी ज़्यादा बल्कि भी है। उसके बाद में दोस्तों बात कर लेते हैं अब इन दोनों गाड़ियों में से कि कौन सी गाड़ी में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकली देखने को मिलता है जो दूसरी में देखने को नहीं मिलता है। You can now take a pen and paper and note down things जो कि अब मैं आपको बताने वाला हूँ, जिसके बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हो कि आपकी प्रेफरेंसेस किसके लिए ज़्यादा होने वाली है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेता हूँ मैं आपसे XUV 300 के बारे में। अगर हम XUV 300 के स्पेसिफिकली बात करें तो यहाँ पर आपको ज़्यादा पावरफुल इंजन देखने को मिलता है, जिसमें कि आपका 109 bhp की पावर है, जबकि fronx में आपका निन्यानवे bhp है, और उसके साथ साथ आपको 200 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देखने को मिलता है, जबकि XUV 300 में आपको 147 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देखने को मिलता है। यहाँ पर विड्थ इस गाड़ी की ज़्यादा है तो इस गाड़ी के अंदर बैठने का स्पेस और कंफर्ट जो है वो ज़्यादा बेहतर होने वाला है। ये 1821 mm विड्थ में है, जबकि fronx आपकी सत्रह mm है। इस गाड़ी में व्हील बेस भी आपको ज़्यादा देखने को मिलता है, छब्बीस सौ mm वर्सेस पच्चीस सौ बीस जो कि आपका fronx में आता है। उसके साथ साथ अगर हम सेफ्टी कंसर्न्स की बात करें तो ये गाड़ी आपकी five star global NCAP rated है, लेकिन fronx की अभी कोई भी टेस्टिंग नहीं हुई है। इस गाड़ी में आपको सनरूफ भी देखने को मिल जाती है इस पर्टिकुलर वेरिएंट में, जो कि अब डब्ल्यू फोर में भी आती है। और उसके साथ साथ यहाँ पर एक और यूनिक फीचर और सेगमेंट फ़र्स्ट फीचर आपको देखने को मिलता है, जो कि है आपके स्टेयरिंग मोड्स। यहाँ पर आपको कंफर्ट, स्पोर्ट मोड वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जिस वजह से आप अलग अलग ड्राइविंग स्पीड्स और अलग अलग ड्राइविंग बिहेवियर के हिसाब से अपने स्टेयरिंग मोड्स को एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये तो बातें हो गई आपके XUV 300 के बारे में। अब मैं आपसे बात कर लेता हूँ कि अगर आपको fronx लेनी है तो उसमें आपके लिए क्या कुछ बेहतर होने वाला है, और आप फिर डिसाइड कर पाने में काफी ज्यादा कैपेबल और हैंडी फील करोगे कि कौन सी गाड़ी जो है वो आपके लिए ज्यादा सूटेबल रहेगी। तो यहाँ पर fronx में आपको बेहतर माइलेज देखने को मिलता है। कंपनी के लिए माइलेज की अगर मैं बात करूँ तो fronx के टर्बो इंजन का 21 के है, जबकि XUV 300 का 17 है और उसका जो माइलेज रिकॉर्ड है वो काफी खराब है। लोकल में वो गाड़ी एज पर रिपोर्ट्स 12-13 से ज्यादा नहीं देती है और उसके साथ साथ हाईवे पर मैक्सिमम 14-15 तक वो जाती है, लेकिन fronx आराम से यहाँ पर आपको एक बेहतर माइलेज दे देगी। उसका एक सबसे बड़ा रीजन ये भी है कि fronx आपकी स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ में आती है, जहाँ पर कि आपके को पैसेंजर सीट के नीचे एक छोटी बैटरी लगी होती है, जो कि आइडियल कंडीशंस में जब आपकी गाड़ी को ज्यादा पावर की जरूरत नहीं होती है तो बैटरी से पावर को एक्सट्रैक्ट कर लेता है, जिस वजह से आपका फ्यूल जो है वो बचता है। उसके साथ साथ इस गाड़ी में आपको एक बेहतर ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको 190 mm देखने को मिलती है, जबकि XUV 300 आपकी 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस के साथ में आती है। इस गाड़ी का टर्निंग रेडियस भी आपका XUV 300 से बेटर है, जो कि 4.9 मीटर्स है वर्सेस 5.3 जो कि आपको XUV 300 में देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको ब्लैक पेंटेड अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं, जबकि XUV 300 में ऐसा कुछ नहीं आता है, व्हील कैप के साथ में व्हील्स आते हैं। यहाँ पर आपको ESP, हिल होल्ड और ट्रैक्शन कंट्रोल के फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं, which are missing in XUV 300। यहाँ पर आपका एसी ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल के साथ में आता है, जबकि वो आपको मैनुअल देखने को मिलता है XUV 300 में। यहाँ पर one touch up driver window आपको देखने को मिलती है, जो XUV 300 में नहीं आता है, सिर्फ वन टच डाउन वहां पर आता है। यहाँ पर आपके ORVM इलेक्ट्रिकली एडजस्टमेंट के साथ साथ रिट्रैक्ट भी आपको देखने को मिलते हैं, जबकि वहाँ पर सिर्फ़ इलेक्ट्रिकली एडजस्ट आते हैं। यहाँ पर टर्न इंडिकेटर ओआरवीएम पर आपको देखने को मिलता है, जबकि वहाँ पर आपका फेंडर पर दिया गया है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको एलईडी हेडलैम्प का सेटअप देखने को मिल जाता है, जबकि XUV 300 में आपके हेलोजन हेडलैम्प आते हैं। और यहाँ पर ऑटोमेटिक हेडलैम्प भी आपको डेल्टा प्लस वेरिएंट में देखने को मिलता है, जो XUV 300 में नहीं आता है। उसके साथ साथ यहाँ पर एलईडी डीआरएल्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। और एक बड़ा डिफरेंस वो ये कि ये गाड़ी सात इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ में आती है, जिसमें एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो की वायरलेस कनेक्टिविटी आपको देखने को मिलती है, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट होने वाली है। उसके साथ साथ दोस्तों, यहाँ पर आपको वॉइस कमांड्स भी इस गाड़ी में देखने को मिल जाती हैं। तो दोस्तों, ये वो सारी बातें थी जिस वजह से आप fronx को कंसिडर कर सकते हैं या फिर XUV 300 को कंसिडर कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपसे वर्डिक्ट की बात कर लेता हूँ कि आपको किस गाड़ी के लिए जाना चाहिए। देखो, अगर आपको सेफ्टी आपकी प्रायोरिटी है और आपको एक बड़ी बल्कि गाड़ी लेने का शौक है तो यहाँ पर XUV 300 आपको अट्रैक्ट करेगी। यहाँ पर इसमें ग्लोबल एनकैप रेटिंग भी देखने को मिल जाती है, देखने में भी ये थोड़ी बड़ी लगती है, थोड़ी ज़्यादा चौड़ी भी है और इसका जो इंजन है वो ज़्यादा पावरफुल भी है और अंदर बैठने में ये ज़्यादा कंफर्टेबल है। तो आप XUV 300 के साथ में जा सकते हो। लेकिन अगर आपको एक नई फ्रेश लुकिंग गाड़ी चाहिए जो कि ज़्यादा एरोडायनेमिक हो, जिसके अंदर की बॉडी रोल कम हो, जिसका अच्छा खासा रिलायबल पावर टेरेनो मारुति के इंजन बहुत रिलायबल माने जाते हैं, उसके साथ साथ सारे लेटेस्ट फीचर्स आपको एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ साथ सारे तमाम फीचर्स आपको देखने को मिले, जिसमें कि आपका ऑटोमेटिक एसी वगैरह भी आ जाता है, तो आपको डेफिनेटली जो है वो fronx बेहतर देखने को मिल सकती है। उसके साथ साथ यहाँ पर fronx में एक बड़ा फैक्टर ये भी है कि मारुति का सर्विस नेटवर्क और आफ्टर सेल सर्विस कहीं ज़्यादा बेहतर है महिंद्रा और टाटा के comparison में। तो यहाँ पर ये एक पॉइंट भी आपका कंसिडर हो जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर रीसेल वैल्यू हमेशा मारुति की बेहतर होती है, चाहे वो किसी भी कार से अगर हम कंपेयर करें तो। उसके साथ साथ कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आपकी XUV 300 में इंप्रूव हो सकती हैं और fronx में भी इंप्रूव हो सकती हैं। fronx में आपकी ड्राइविंग पोजीशन इतनी हाई नहीं है, वहाँ पर आपको बोनट विजिबिलिटी इतनी ज़बरदस्त देखने को नहीं मिलती है। उसके साथ साथ रियर हेडरूम भी थोड़ा टॉलर पैसेंजर्स के लिए प्रॉब्लम है, लेकिन इस गाड़ी के अंदर उसके साथ साथ कहीं ज़्यादा बेहतर चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। और XUV 300 अब जो है फेसलिफ्ट आने वाला है, तो वी होप कि उसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें इंप्रूव हो जाएँगी। XUV 300 का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी पुराना हो चुका है, इंटीरियर्स भी लोगों को पसंद नहीं आते हैं क्योंकि वो बेज कलर में दिए गए हैं। तो यहाँ पर ये सारी बातें हैं जो कि इन दोनों गाड़ियों के बारे में मैं आपसे करना चाहता था। अगर आप कोई नई गाड़ी लेने का प्लान कर रहे हैं तो आप हमारे कार कंसल्टेंसी नंबर पर हमसे कनेक्ट कर सकते हैं थ्रू व्हाट्सएप। हम आपकी सारी डिटेल्स लेकर आपके लिए कॉल बैक अरेंज करेंगे और आपके लिए आपकी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से आपको बेस्ट पॉसिबल ऑप्शंस फाइनलाइज कराने में आपकी हेल्प करेंगे। This is a chargeable service and charges are bare minimum. Thank you so much for watching this video. अगर आपको इसी तरह का कंटेंट देखना पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल को शेयर, सब्सक्राइब वगैरह जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much for watching it. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।